सीआईईटी NCERT द्वारा प्रस्तुत है कक्षा चार की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। छठा पाठ, Kabariwali, पृष्ठ साठ। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर दो चित्र बने हैं। बाईं ओर वाले चित्र में कुछ टायर रखे हैं और साथ ही एक बोर्ड भी दिखाई दे रहा है, जिसमें लिखा है, किरण सुमित्रा कबाड़ी की दुकान। और दाहिनी तरफ़ एक दूसरे चित्र में एक महिला को बैठे दिखाया गया है। क्या तुम कभी किसी Kabariwali से मिले हो, जो कबाड़ खरीदती और बेचती है? यह किरण की सच्ची कहानी है, जिसकी पटना में कबाड़ की दुकान है। किरण ने कहा, मैं गाँव के एक हिंदी माध्यम स्कूल में पढ़ी हूँ। मेरे पिता चाहते थे कि लड़कियाँ भी लड़कों की तरह पढ़ें। मुझे हिंदी और विज्ञान पढ़ना अच्छा लगता था, लेकिन गणित से मुझे नफरत थी। परंतु आज गणित ही मेरे सबसे Zyada Kam आता है। मैं स्कूल में ये कभी सोच भी नहीं सकती थी। तुम क्या सोचते हो? क्या तुम्हें भी गणित मुश्किल लगता है? तुम्हें गणित की पुस्तक में सबसे कठिन क्या लगता है? रिक्त स्थान। तुम्हें उसमें सबसे आसान पाठ कौन सा लगता है? रिक्त स्थान। किरण ने कहा, जब मैं छोटी थी, तब मेरे पिता की एक दुर्घटना में मृत्यु हो गई। इसलिए मेरी माँ को दूसरों के घरों में नौकरानी के रूप में काम करना पड़ा। हम बहुत मुश्किल समय से गुजरे। मुझे कक्षा आठ के बाद स्कूल छोड़ना पड़ा। मैं और आगे पढ़ना चाहती थी, लेकिन मेरी माँ ने मेरी शादी कर दी। मेरे पति का परिवार एक कच्चे मकान में रहता था। उनके दो भाई और एक बहन स्कूल नहीं जाते थे। मेरे पति की चाय की एक दुकान थी। पृष्ठ इकसठ। पता लगाओ, एक कप चाय की Keemat. लोगों से पूछकर एक कप चाय की Keemat मालूम करो। एक चाय की दुकान पर रिक्त स्थान और होटल में रिक्त स्थान। चींटी बोली, अगर एक आदमी चाय की दुकान से एक दिन में तीस Rupey कमाता है तो वो दस दिन में कितना कमाएगा? रिक्त स्थान एक महीने में?
रिक्त स्थान। तुमने ये जवाब कैसे निकाला? बातचीत करो। किरण ने कहा, मैंने अपना खुद का व्यापार करने की सोची। कभी एक चूड़ी की दुकान खोलने की सोची तो कभी दर्जी की दुकान। लेकिन मेरे चाचा ने कहा कि हम कबाड़ी की दुकान खोलकर Zyada कमा सकते हैं। 2001 में मैंने और मेरी सास ने मिलकर कबाड़ी की दुकान खोली। हमने दुकान के लिए आठ हज़ार रुपए उधार लिए। पता लगाओ, उधार क्या है? क्या तुमने कभी किसी से उधार लेने के बारे में सुना है? किस लिए? रिक्त स्थान। कितना उधार लिया गया था? रिक्त स्थान। कितना पैसा वापस किया गया? रिक्त स्थान। हरिया और बाबू तीन सौ रुपए में हाथ ठेला खरीदना चाहते हैं। मैंने एक बैंक से तीन सौ रुपए उधार लिए। छह महीने तक मैं इक्यावन रुपए प्रति माह बैंक को लौटाऊँगा। बाबू ने कहा, लेकिन मैंने चुन्नी लाल से तीन सौ रुपए लिए। छह महीने बाद उसे तीन सौ साठ रुपए लौटाऊँगा। किसको अधिक पैसे लौटाने पड़ेंगे, हरिया को या बाबू को? रिक्त स्थान। पृष्ठ पर सबसे नीचे बाईं ओर हरिया का चित्र और दाईं ओर बाबू का चित्र बना है। पृष्ठ बासठ। यहाँ पर किरण का चित्र है। किरण ने कहा, लोग हमारे काम के बारे में सुनकर बहुत हंसे और मज़ाक उड़ाया। उन्होंने इसे गंदा काम कहा, लेकिन मैं ऐसा नहीं सोचती। मैं जानती थी कि मैं इस काम में सफलता प्राप्त करूँगी। अब हमारे पास एक पक्का मकान है जहाँ बिजली भी है, हमारे पास फ्रिज है, टीवी है और गैस स्टोव है। मेरे पति के भाई बहन और मेरी बेटी भी स्कूल जाती है। यहाँ पर एक घर के अंदर का चित्र बना है जहाँ पर विभिन्न वस्तुएँ दिखाई गई हैं और साथ ही इसके नीचे एक अन्य चित्र बना है जहाँ पर रिक्शे, बोरियाँ, पेटियाँ इत्यादि वस्तुएँ दिखाई गई हैं। मेरे अपने नौ रिक्शे हैं। मैं इन रिक्शों को बीस रुपए प्रतिदिन प्रति रिक्शा के हिसाब से किराए पर देती हूँ, लेकिन मैं रविवार को किराए का एक भी पैसा नहीं लेती। किरण नौ रिक्शों से रोज कितना कमा लेती है? एक रिक्शे से उसे बीस रुपए मिलते हैं, इसलिए वो नौ रिक्शों से रिक्त स्थान रुपए कमाएगी।
तुम ये कैसे करोगे? चींटा बोला, देखो, मैं इसे इस तरह करूँगा। नौ बार दो हो तो अट्ठारह होता है। इसी तरह नौ बार बीस हो तो एक सौ अस्सी होगा। दूसरा चींटा बोला, लेकिन मुझे इसका एक आसान सा तरीका मिल गया है। दस रिक्शों के लिए उसे मिलेंगे बीस रुपए Guna दस बराबर दो सौ रुपए। उसके पास नौ रिक्शे हैं तो उसे कुल रुपए दो सौ घटा रिक्त स्थान बराबर रिक्त स्थान रुपए मिलेंगे। क्या तुम्हारे दिमाग में इसको करने के लिए कोई और तरीका आता है? शिक्षकों के लिए निर्देश। छात्रों को प्रेरित करें कि वो अपने ढंग से इसको करें। इस पर भी चर्चा करवाई जा सकती है कि वो उत्तर तक कैसे पहुँचे। इसी पृष्ठ पर सबसे आखिर में दो चींटों का चित्र बना है। पृष्ठ तिरसठ। किरण एक सप्ताह में एक रिक्शे से कितना कमा लेती है? अपने दिमाग में करें और उत्तर लिखें। अब आप इन्हें स्वयं करके देखें। दो Guna छह बराबर रिक्त स्थान, बीस Guna छह बराबर रिक्त स्थान, दो Guna साठ बराबर रिक्त स्थान, तीन Guna बयालीस बराबर रिक्त स्थान, चार Guna अस्सी बराबर रिक्त स्थान, चार Guna इक्यासी बराबर रिक्त स्थान, नौ Guna पच्चीस बराबर रिक्त स्थान और इकतीस Guna नौ बराबर रिक्त स्थान। यहाँ पर एक चींटी का चित्र है। वो कह रहा है, चार Guna अस्सी से चार Guna इक्यासी चार अधिक है। क्या ये सही है? यहाँ पर एक चित्र दिखाई दे रहा है जिसमें किरण खड़ी हुई दिखाई दे रही है और साथ में कुछ अन्य व्यक्ति काम करते दिख रहे हैं। किरण ने कहा, मेरी खुद की छोटी सी कबाड़ी की दुकान है। मैं कबाड़ी वालों से कबाड़ खरीदती हूँ। वे घर घर जाकर हाथ गाड़ी में कबाड़ इकट्ठा करते हैं। मैं उनसे खरीदकर बड़ी दुकानों पर बेच देती हूँ। इस कबाड़ के लिए कितने रुपए दिए जाएँ? किरण ने कबाड़ी वालों से कुछ कबाड़ खरीदा। आज की Keemat देखने के लिए मूल्य सूची देखो। कबाड़ की Keemat मालूम करने में किरण की सहायता करो। 31 किलोग्राम अखबार के लिए किरण कितने रुपए देगी? यहाँ पर सबसे नीचे एक चींटे का चित्र बना है। वो कहता है, एक Kilo अखबार पाँच रुपए में बिकता है। तीस Kilo की Keemat हुई पाँच Guna तीस बराबर एक सौ पचास रुपए। इकतीस Kilo अखबार के लिए उसे देने होंगे रिक्त स्थान रुपए। शिक्षकों के लिए निर्देश।
ये अभ्यास बच्चों को गुणा करने की अलग-अलग विधियों, मानक विधि के अतिरिक्त का उपयोग करने के लिए प्रोत्साहित करेगी। पृष्ठ चौसठ। यहां पर एक रेट लिस्ट है। रेट लिस्ट, कबाड़, कीमत प्रति Kilo. एक, बेकार कागज, चार Rupey. दो, अखबार, पांच Rupey. तीन, लोहा, बारह Rupey. चार, पीतल, एक सौ सत्तर Rupey. और पांच, प्लास्टिक, दस Rupey. किरण को बयालीस Kilo अखबार के लिए कितना पैसा देना पड़ेगा? नीचे लिखी वस्तुओं की कीमत पता करो। क, बाईस Kilo प्लास्टिक, ख, तेईस Kilo बेकार कागज और ग, बारह Kilo लोहा। क्या तुम इसे बिना लिखे कर सकते हो? यहां पर एक चींटी का चित्र है जो कह रहा है, सोचो किरण ने कबाड़ी वाले को कुल कितने पैसे दिए होंगे? छह सौ Rupey से Zyada या छह सौ Rupey से कम? सयानी किरण का कबाड़ बेचना। किरण अपना सारा कबाड़ बड़ी दुकान पर बेच देती है। पहले वो मोबाइल फोन से कीमत पूछती है और तभी बेचती है जब उसे अच्छी कीमत मिलती है। यहां पर एक चित्र में किरण को फोन पर बात करते दिखाया गया है। आज फिर वो दीनू की बड़ी दुकान पर प्लास्टिक, अखबार, लोहा और पीतल बेचने गई। दीनू ने 32 Kilo लोहा, 4 Kilo पीतल, एक सौ बावन Kilo अखबार और तिरसठ Kilo प्लास्टिक तोला। यहां पर सबसे नीचे दो चित्र हैं। बाईं ओर के चित्र में दो ठेले दिखाए गए हैं और कुछ व्यक्तियों को दिखाया गया है। दाहिनी तरफ वाले चित्र में कुछ सामान रखा है। पृष्ठ पैंसठ। क, दीनू ने तिरसठ Kilo प्लास्टिक के बदले कितना पैसा दिया? यहां पर एक रेट लिस्ट है जिस पर लिखा है दीनू की रेट लिस्ट, कबाड़ और कीमत प्रति Kilo. एक, अखबार छह Rupey, दो, लोहा चौदह Rupey, तीन, पीतल एक सौ अस्सी Rupey, चार, प्लास्टिक बारह Rupey और पांच, बेकार कागज चार Rupey पचास Paise. एक Kilo प्लास्टिक की कीमत बारह Rupey है, इसलिए तिरसठ Kilo प्लास्टिक की कीमत तिरसठ Guna बारह Rupey होगी। याद करो, कक्षा तीन में तुमने गुणा करने के लिए बॉक्स का प्रयोग किया था। यहां पर एक बॉक्स दिखाया गया है जिसमें दो खाने हैं। पहले खाने में सबसे ऊपर साठ लिखा है और दूसरे खाने में तीन लिखा है और बाईं तरफ दस और उसके नीचे दो लिखा है। आइए गुणा करके देखते हैं।
पहले हम साठ को दस से, उसके बाद तीन को दस से गुणा करेंगे और फिर साठ को दो से और तीन को दो से गुणा करेंगे। आइए पहले साठ को दस से गुणा करते हैं। साठ गुणा दस बराबर छह सौ और तीन गुणा दस बराबर तीस। उसके बाद साठ गुणा दो बराबर एक सौ बीस और तीन गुणा दो बराबर छह। चींटा बोला, तिरसठ गुणा बारह का मतलब हुआ तिरसठ Sankhya बारह बार। बारह बार साठ हुआ सात सौ बीस, अतः उत्तर सात सौ बीस से Zyada होगा और आठ सौ से कम होगा। बता सकते हो क्यों? दीनू ने बॉक्स में अंकों को जोड़ा। 600 Jama 120 Jama 30 और Jama 6 बराबर सात सौ छप्पन। इसलिए तिरसठ Kilo प्लास्टिक के लिए दीनू सात सौ छप्पन रुपए देगा। किरण ने एक Kilo प्लास्टिक दस रुपए का खरीदा, लेकिन एक Kilo प्लास्टिक बारह रुपए में बेचा। एक Kilo प्लास्टिक बेचने के बाद उसके पास कितने पैसे बचे? रिक्त स्थान रुपए। फिर तिरसठ Kilo बेचने के बाद वो कितना पैसा कमाएगी? रिक्त स्थान। पृष्ठ छियासठ। किरण ने बत्तीस Kilo लोहा बेचा। दीनू बत्तीस Kilo लोहे के लिए कितने पैसे देगा? रिक्त स्थान। किरण एक Kilo लोहा बारह रुपए में खरीदती है, लेकिन चौदह रुपए में बेचती है। यदि किरण बत्तीस Kilo लोहा बेचे तो वो कितना पैसा कमाएगी? रिक्त स्थान रुपए। ग। एक सौ बावन Kilo अखबार की रद्दी के लिए दीनू कितने पैसे देगा? एक Kilo अखबार की कीमत है छह रुपए। अतः एक सौ बावन Kilo अखबार की कीमत होगी छह Guna एक सौ बावन रुपए। दीनू ने लिखा, यहां पर भी एक बॉक्स है जिसके तीन खाने हैं। पहले खाने में सबसे ऊपर लिखा है सौ, दूसरे के ऊपर पचास और तीसरे के ऊपर दो लिखा है और खाने के बाईं तरफ छह अंकित है। आइए अब हम गुणा करते हैं। अब हम छह को पहले सौ से, उसके बाद पचास से और सबसे बाद दो से गुणा करेंगे। तो आइए अब हम गुणा करते हैं।
सौ Guna छह बराबर छह सौ, पचास Guna छह बराबर तीन सौ, दो Guna छह बराबर बारह। यहां पे एक चींटी का चित्र बना है जो कह रहा है, छह Guna सौ बराबर छह सौ, इसलिए उत्तर छह सौ से अधिक होगा। क्या उत्तर एक हजार से कम आएगा? तुमने अंदाजा कैसे लगाया? उसने फिर बॉक्स में अंकों को जोड़ा। छह सौ जमा तीन सौ जमा बारह बराबर नौ सौ बारह। यहां पर सबसे नीचे दाहिनी तरफ किरण का चित्र है जो सोच रही है, मैंने एक Kilo अखबार पांच रुपए में खरीदा, लेकिन छह रुपए में बेच दिया। मैंने एक सौ बावन Kilo अखबार बेचकर कितने पैसे कमाए? इसलिए एक सौ बावन Kilo अखबार के लिए वो किरण को नौ सौ बारह रुपए देगा। घ, दीनू ने पीतल के लिए कितना पैसा दिया? चार Kilo पीतल के लिए दीनू को कितने पैसे देने पड़ेंगे? रिक्त स्थान। यहां पर एक चींटी का चित्र है। चींटा बोला, पहले उत्तर का अंदाजा लगाओ। पृष्ठ सड़सठ। पहले अंदाजा लगाओ, फिर गणना करो। क, सैंतीस Guna अट्ठारह बराबर रिक्त स्थान। ख, पैंतालीस Guna चौबीस बराबर रिक्त स्थान। ग, उनहत्तर Guna बावन बराबर रिक्त स्थान। घ, सतहत्तर Guna पचपन बराबर रिक्त स्थान। ड़, एक सौ बयालीस Guna पांच बराबर रिक्त स्थान। च, तीन सौ बयासी Guna तीन बराबर रिक्त स्थान। छ, दो Guna एक सौ पचहत्तर बराबर रिक्त स्थान और ज, चार Guna दो सौ छह बराबर रिक्त स्थान। अब तुम दिए गए इन रिक्त स्थानों को भरो। मेरी डायरी भरो। किरण ने कबाड़ी वालों से कुछ कबाड़ खरीदा। उसने उन्हें आठ सौ इकतालीस रुपए दिए। उसने दीनू की बड़ी दुकान पर कबाड़ बेचा और दीनू ने उसे नीचे दिखाए गए नोट और सिक्के दिए। यहां पर एक चित्र में कुछ नोट और एक सिक्का दिखाया गया है, जिन पर लिखा है सौ रुपए के छह नोट, बीस रुपए के सात नोट, पांच रुपए के आठ नोट, पचास रुपए के तीन नोट, दस रुपए के छह नोट और एक रुपए के चार सिक्के। किरण ने अपनी डायरी में कुछ इस तरह लिखा। यहां पर डायरी का एक पेज का चित्र है जिस पर दाईं तरफ सबसे ऊपर लिखा है ग्यारह मार्च दो हज़ार सात।
और उसके बाद लिखा है, मैंने दिए आठ सौ इकतालीस रुपए, मुझे मिले छह सौ रुपए जमा एक सौ पचास रुपए जमा एक सौ चालीस रुपए जमा साठ रुपए जमा चालीस रुपए और जमा चार रुपए, कुल बराबर नौ सौ चौरानवे रुपए। मैंने कमाए नौ सौ चौरानवे रुपए घटा आठ सौ इकतालीस रुपए बराबर एक सौ तिरपन रुपए। पृष्ठ अड़सठ। उसके बाद उसने कबाड़ी वालों को नौ सौ उन्नीस रुपए दिए। जब उसने इस कबाड़ को बेचा तो दीनू से उसे नीचे दिखाए गए नोट और सिक्के मिले। यहां पर कुछ नोटों और एक सिक्के का चित्र बना है। ये इस तरह से हैं। पांच रुपए के अट्ठाईस सिक्के, सौ रुपए के पांच नोट, पचास रुपए का एक नोट, दस रुपए के अट्ठारह नोट और बीस रुपए के नौ नोट। अब तुम उसकी डायरी में लिखो, मालूम करो कि इस बार उसने क्या कमाया। यहां पर भी डायरी का एक पेज दिया गया है। डायरी के इस पेज पर दाहिनी तरफ सबसे ऊपर लिखा है 18 मार्च 2007। अब तुम डायरी के इस पेज पर लिखो कि उसने कितने रुपए कमाए। इसी के साथ छठा पाठ Kabariwali अब यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.